एक बार फिर से सबका जो है स्वागत है अपने YouTube channel next exam point पर। जैसा कि हमारी वीडियो सीरीज चल रही है gk gs की, और यहाँ पर हम कवर करने वाले हैं मैक्सिमम वन लाइनर क्वेश्चंस को। इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर हमने 200 क्वेश्चन कंप्लीट किए, वो भी कम समय में, और अगले नेक्स्ट 200 क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले हैं इस वीडियो सीरीज में। तो बने रहिए, क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट जो अभी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं अभी तक, उन्हीं क्वेश्चन को मैंने इंक्लूड किया है। ये काफ़ी आपको ईजी लगेंगे, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एवरग्रीन क्वेश्चन इनको बोलते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट कर देते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, घेघा रोग किसकी कमी से होता है? आपको सबको पता है, आयोडीन। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? जो ग्लैंड है यह है पैंक्रियास, अग्नाशय। नेक्स्ट डूरंड कप किस, जो डूरंड कप है उसका किस खेल से संबंध है? यह है फुटबॉल से। नेक्स्ट भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? यह है आपका हीराकुंड। नेक्स्ट संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? 22। चीन की मुद्रा युआन। रेड क्रॉस के संस्थापक आपको हेनरी डुनांट पता होंगे। हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग एनीमिया। भारत कोकिला सरोजनी नायडू। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाई? ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने, गुलाम वंश जिसने स्थापना की थी। नेक्स्ट बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? मदन मोहन मालवीय जी। नेक्स्ट अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? ये चाणक्य। यहाँ पर एक बुक है अर्थशास्त्र, उसके लेखक पूछे गए, ना कि जनक। जनक आपके एडम स्मिथ हैं। नेक्स्ट विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? यह है कन्याकुमारी। दक्षेस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यह स्थित है काठमांडू, नेपाल में। दक्षेस के कितने देश सदस्य हैं? यह है 8, जो आप देख सकते हैं, भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। नेक्स्ट है भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है? यह है 7516 किलोमीटर। नेक्स्ट है विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? यह है भारत। ये पिछला क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया था। तो अब जो है विश्व में अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश चीन हो गया है, ना कि भारत। आपको ये ध्यान रखना है। अभ्रक जो है, अभ्रक का उत्पादन सबसे ज्यादा चीन करने लगा है, पहले भारत था बट अब नहीं है। नेक्स्ट है ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? जीटी रोड शेरशाह सूरी ने। विटामिन बी की कमी बेरी बेरी, विटामिन सी की स्कर्वी। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता है? विटामिन सी। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स। किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता है? विटामिन के। विटामिन ई की कमी से होने वाला रोग हो जाता है बांझपन, यानी एस्टिलिटी, एंटी एस्टिलिटी विटामिन इसको कहा जाता है, विटामिन ई को। नेक्स्ट विटामिन सी का रासायनिक नाम, यहाँ पर 225 आप नहीं देखेंगे कि 225 क्वेश्चन नंबर ही यहाँ पर टाइप हो गया, क्योंकि ये, ये स्लाइड जो बनी है पीपीटी पे बनी है, तो कब जो 2000 पहले मैंने क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं, तो एक आध क्वेश्चन में कहीं ना कहीं मिस्टेक मिलेगी, कोई बात नहीं, टेंशन नहीं लेनी है। बकाया आप, आपको 199 क्वेश्चन तैयार करने एक वीडियो में, अगर मिलेगी तो एक आध क्वेश्चन में मिलेगी कहीं पे भी टाइपिंग में, क्योंकि ये पावर पॉइंट स्लाइड है, ठीक है, जो आपकी एम एस, एम एस ऑफिस से बनती है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट से।
नेक्स्ट विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? यह है आपके एडेक। यहाँ पर जो है ए, जो क्वेश्चन है एग्जाम में जैसे पूछा गया ऑप्शन बेस्ड था तो इसलिए वहीं से टाइप हो गया है ए ई। यहाँ पर आपको डी और के भी याद रखना है। एडेक वसा में घुलनशील विटामिन है, जबकि बी और सी आपके जल में घुलनशील विटामिन है। साधारण नमक एन ए सी एल, हंसाने वाली gas nitrous oxide N two O, धावन सोडा का रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट। और खाने का सोडा अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, ठीक है। खाने का सोडा का रासायनिक नाम आप कमेंट करिएगा कि कौन सा है। पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तांबा और जस्ता। नेक्स्ट कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? ये विटामिन डी। नेत्र दान में नेत्र का किस भाग दान किया जाता है? रेटिना। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? Vitamin B twelve. कोशिका का पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया। लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? बोन मैरो यानी कि अस्थि मज्जा में। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी। ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फैग्मो मैग्नोमीटर। कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? ये आपकी कहलाती है रोम। ये जो है परमानेंट यानी कि स्थायी मेमोरी आपकी रोम और अस्थायी मेमोरी आपकी रैम कहलाती है। किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? ये था 1907 का सूरत अधिवेशन। नेक्स्ट तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? ये बनवाया था राज, राजा प्रथम चोल ने। नेक्स्ट मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका अमरकोट दुर्ग में। हड़प्पा सभ्यता किस युग की है? कांस्य युगीन। नेक्स्ट दिल्ली के सुल्तानों में ऐसा कौन था जिसने योग्यता के आधार पर पद देना प्रारंभ कर दिया था? ये थे मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में किसने सत्रह साल गुजारे? ये गुजारे थे बर्नी ने। नेक्स्ट द्वैत शासन का अंत किसने किया था? वारेन हेस्टिंग्स ने। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? ये थे जीवी मावलंकर। नेक्स्ट वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अधिकार कर लिया था? यह था अल्फांसो डी अल्बर्कू अल्बुकर्क। ऐसा कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये किसका, ये निर्णय कौन करता है? ये करता है लोकसभा अध्यक्ष। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया। नेक्स्ट हैदराबाद किस नदी पर बसा है? मूसी। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश मैक्सिको। नेक्स्ट क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश वेटिकन। नेक्स्ट स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर। नेक्स्ट पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? प्रशांत महासागर और उत्तर, उत्तरी अटलांटिक महासागर। नेक्स्ट भारत के संघीय क्षेत्र दादर और नगर हवेली की राजधानी कौन सी है? सिलवासा। नेक्स्ट क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? ये आपका राजस्थान। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? ये आपको पता है 22 अप्रैल। फूलों की घाटी उत्तराखंड। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? Warren Hastings. नेक्स्ट योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? पीएम। आईने अकबरी का लेखक कौन था? ये थे अबुल फजल। होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? यह है टेनिस से। देशबंधु के नाम से कौन जाना जाता है? चितरंजन दास। अशोक चक्र में तीलियां कितनी हैं? 24। भारत में सबसे पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र। सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस और सबसे बड़ी फीमर जो जांघ में पाई जाती है। मानव शरीर में कितनी पेशियां हैं? यह है छह सौ उनतालीस। यहाँ पर जो है मानव शरीर में पेशियों की बात हो रही है, ना कि हड्डियों की। हड्डियों की बात हो तो 206। आरबीसी का जीवन काल 120 दिन।
जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया क्या कहलाती है? गैल्वेनीकरण या गैल्वेनाइजेशन या फिर जस्तीकरण। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि लीवर। भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? यह है डिगबोई, असम। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? कलिंग पुरस्कार जो मिलते हैं विज्ञान के लिए। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? यह करवाया था कुली कुतुब शाह ने। गोवा दमन व दीव का उपनिवेशीकरण किसके द्वारा किया गया? ये किया गया पुर्तगालियों द्वारा। नेक्स्ट, कांग्रेस द्वारा पूर्व स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया? ये किया गया सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। नेक्स्ट, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? यह है दूध, ये मतलब दूध से नहीं, पुर्तगालियों द्वारा। श्वेत क्रांति का है, दूध से है, और ये पुर्तगालियों द्वारा जो है आपका जो है टाइप हुआ है। कौन सा क्वेश्चन? ये दो सौ छिहत्तर का आंसर यहाँ पर टाइप हो गया। चलिए कोई बात नहीं, श्वेत क्रांति आपको याद रखनी है दूध से। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? यह है फेरी क्वीन। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? ये की गई थी चीनी आक्रमण के समय छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। नेक्स्ट, भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश। भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? यह था मोहम्मद बिन कासिम, सात सौ बारह ईस्वी में इसने आक्रमण किया था। पहला जो है पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था कौन था? मैगस्थनीज। श्रीलंका का पुराना नाम सीलोन। विटामिन की खोज फंक। स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु है? यह है आयरन, क्रोमियम और निकल की। यहाँ पर जो है स्पीड मैं इसलिए रख रहा हूँ, आपको सिर्फ आपको ये क्वेश्चन आते होंगे, नहीं आते हैं तो स्पीड के साथ देखिएगा। यहाँ पर मेरा मकसद है कि 10 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन कंप्लीट कराए जाएं, तो 20 मिनट में आपको पूरे 200 क्वेश्चन आपको मिलेंगे और प्रेजेंटेशन के साथ मिलेंगे। आपको सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना है, आंसर क्या है पहले से अगर लिख देंगे तो आप फिर वो, वो इंटरेस्ट और वो माइंड में डेटा फीड नहीं होगा, इसलिए आपको क्वेश्चन ही क्वेश्चन देखेंगे, आंसर नहीं देखेंगे। ये भी अच्छा एक फॉर्मेट होता है, अ, जल्दी से रिवीजन करने का। नेक्स्ट, स्वामी विवेका-, विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था? ये डेट पूछी गई है, ये डेट है आपकी। यहाँ पर कांसा किसकी मिश्र धातु, ये वाला छूट गया, कापर तथा टिन। और जो शिकागो में, अ, सम्मेलन हुआ था, संबोधित किया था अठारह सौ तिरानवे में। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सबको पता होगा, बहुत ईजी। साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से किस नेता की मृत्यु हो गई थी? लाला लाजपत राय। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? यह है सिद्धार्थ। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? ऋग्वेद में। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में। आनुवंशिकता नियमों का प्रतिपादन किसने किया था? ग्रेगर जॉन मेंडल, जो कि फादर ऑफ जेनेटिक्स के नाम से जाने जाते हैं। मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया था? तांबा। बाल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ये करता है पृष्ठीय तनाव पर। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर? शहतूत। राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? ये आपका है तांबे की खान के लिए।
ये फर्स्ट हमारे हंड्रेड क्वेश्चन जो है कंप्लीट होते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर कर दीजिए। टोटल अभी ग्यारह मिनट हुए हैं। ग्यारह मिनट में जो है आपको पूरे हंड्रेड क्वेश्चन मिलते हैं। तो आप समझिए बीस मिनट में आपको दो सौ क्वेश्चन मिलेंगे। और ये सीरीज आपको जो है सोने से पहले आपको सुननी है, ठीक है। सुननी क्या देखनी है, वीडियो को देखना है। और, और इसको अगर सिर्फ सुनना है तो हेडफोन लगा के आप सुनिएगा, आपको नींद भी अच्छी आएगी, ठीक है। ये मेरा एक ट्रिक है, ठीक। आपको ये मैंने वीडियो में बताया है कि आपको नींद क्यों आएगी, आप एक बार चेक करिएगा, अगर आती है तो कमेंट में यस ज़रूर लिखिएगा। चलिए अब अपने नेक्स्ट हंड्रेड क्वेश्चन को भी कंप्लीट कर लेते हैं। ये हमारे सेकेंड हंड्रेड क्वेश्चन। तो इस वीडियो में हर एक वीडियो में आपको जो है दो सौ क्वेश्चन मिलेंगे। हमने सीरीज चालू की है वन लाइनर की, जिसमें आपको इंपॉर्टेंट एवरग्रीन क्वेश्चन पहले मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ। फर्स्ट दो हज़ार क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जो एवरग्रीन होंगे, जो बहुत ही ज़्यादा आपको आने चाहिए, सौ परसेंट आने ही चाहिए ये दो सौ क्वेश्चन। फिर उसके बाद जो है क्वेश्चन का लेवल आपका बढ़ने लगेगा, ठीक है। पहले आपको बेसिक GK GS प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो आशा करूँगा कि आपको अच्छा ज़रूर लगेगा। और करंट अफेयर्स के लिए हमने जो सीरीज चालू की है वीकली, वो भी आप देखिएगा, वहाँ पर आपको ढेर सारे क्वेश्चंस कंप्लीट होंगे जीएस जीके के और साथ ही करंट अफेयर्स के भी, ठीक है। वहाँ पर टॉपिक वाइज, कॉन्सेप्ट वाइज जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं वो भी हम आपको बताते जाते हैं। वीडियो नहीं देखा तो वीडियो जरूर देखिए। चलिए अपने नेक्स्ट हंड्रेड भी कंप्लीट कर लेते हैं। पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह आपको पता है शुक्र। मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है, ये भी आपको पता है, रेटिना पर बनता है। सूर्य से पृथ्वी पर ऊष्मा का संचरण किस विधि के द्वारा होता है, तो जो ऊष्मा आती है विकिरण के द्वारा। डीएनए का डबल हेलिक्स का पता किसने लगाया था, वाटसन एंड क्रिक ने। ध्वनि की तीव्रता किसमें मापी जाती है, ये मापी जाती है डेसिबल में। मधुमक्खी पालन आपका कहलाता है एपीकल्चर। किसी वेबसाइट का प्रथम पृष्ठ को क्या कहा जाता है, यह कहा जाता है होम पेज। वेबसाइट पर अगर जाएंगे तो आपको सबसे पहला पेज जो मिलेगा उसको होम पेज कहते हैं। गाड़ियों में पीछे का दृश्य देखने के लिए दर्पण का यूज होता है, वो है उत्तल। नेक्स्ट, सामान्य परिस्थितियों में हवा में ध्वनि की गति कितनी होती है, जो हवा में ध्वनि की गति होती है तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड। एक सेकेंड में तीन सौ बत्तीस मीटर ध्वनि चलती है। और ध्वनि किसके रूप में चलती है, तरंगों में, तरंगों के रूप में। तरंगों में होता है वाइब्रेशन, और ध्वनि जो है अनुदैर्ध्य होती है और प्रकाश जो है आपकी अनुप्रस्थ होती है। तो जो वाइब्रेशन है, इस वाइब्रेशन की वजह से ही आपको नींद आने वाली है। आप मेरी वॉइस के साथ अगर कनेक्ट होते हैं, ऑडियो फॉर्मेट या फिर वीडियो फॉर्मेट, ऑडियो फॉर्मेट अगर आप कहेंगे कि सारे क्वेश्चन का ऑडियो फॉर्मेट हमें प्रोवाइड करा दीजिए, तो मैं आपको व्हाट्सअप सेंड कर दूंगा। और इसके अलावा भी आप वीडियो से जो है शेयर बटन पे आप क्लिक कीजिएगा और विडमेट से आप ऑडियो फॉर्मेट में भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। मैंने कोई भी उसमें प्रतिबंध नहीं लगाया है यूट्यूब के थ्रू कि आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, हमारे वीडियो को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट भाई, एकमात्र ग्रह कौन सा है जो अपनी धुरी पर पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमता है? देखो पृथ्वी अपनी जो धुरी है, धुरी पर कैसे घूमती है, पश्चिम से पूर्व, और इसकी जो छोटी बहन शुक्र कहा जाता है जो ग्रह है, हम्म, वो क्या करता है, पृथ्वी से डाइवर्ट घूमती है। पृथ्वी घूमती है पश्चिम से पूर्व, लेकिन जो शुक्र है पूर्व से पश्चिम घूमता है, ठीक।
नेक्स्ट, सूर्य में सर्वाधिक गैस कौन सी होती है? हाइड्रोजन। पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह भी आपका सूर्य शुक्र ही है, ठीक है। सौर मंडल की आयु पूछी गई है 4.6 अरब वर्ष सौर मंडल की आयु लगभग अनुमानित है, ठीक है, कंफर्म नहीं, अनुमानित है। कौन सा पुच्छल तारा छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है? हेली पुच्छल तारा। पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी पूछी गई है 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में समय की बात है 500 सेकंड। अगर 500 को हम 60 में भाग देंगे तो मिनट कितने आएंगे? 8.3 मिनट, ठीक है, 8 मिनट 33 सेकेंड, ठीक। इस तरीके से जो है आपका सूर्य जो सूर्य से जो है लाइट पृथ्वी तक पहुंचने में समय लगता है, या तो 500 सेकेंड कह लो या फिर 8.3 मिनट कह लो। भारत ने पहला परमाणु परीक्षण कब और कहाँ किया था? 14 मई 1974 को पोखरण, जो कि राजस्थान में, वहां पर किया था। आपको डेट याद रखनी है, 14 मई 1974। कंप्यूटर के किस जिस भाग को हम स्पर्श कर सकते हैं वह क्या कहलाता है? भाई हार्डवेयर कहलाएगा। सॉफ्टवेयर पे हम स्पर्श नहीं कर सकते हैं, बस आपको देख सकते हैं जो भी आ, ये चीज़ें हो रही हैं, ये जो हम क्लिक करते हैं क्वेश्चन का आंसर आता है, ये सॉफ्टवेयर है। लेकिन आप जो देख पा रहे हैं डिस्प्ले पे, ठीक है, अपने मोबाइल पे, वो आपका हार्डवेयर है, ठीक। कैंसर के उपचार में प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? यह है रेडॉन। मोनाजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? <clears throat> मोनाजाइट बालू में कौन सा खनिज पाया जाता है? थोरियम। ऐसा शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि, देखो एंडोक्राइन और एक्सोक्राइन ग्लैंड होती है दो प्रकार की, तो ये एंडोक्राइन ग्लैंड पूछी गई है। एंडोक्राइन है थायराइड। एंडोक्राइन का मतलब आपको जो है मैंने एक सीरीज चालू की थी बट आपने लाइक नहीं की है। अगर आप दोबारा कहेंगे कि हर एक टॉपिक को आप क्लियरिफाई कर दीजिएगा, उस तरीके से वीडियो बनाइएगा, तो मैं उस तरीके से बनाऊंगा, बट आप लोग पसंद नहीं करेंगे। आपको कम समय में ज़्यादा मिल जाए तो काम चल जाए। चलिए हम आपको इसलिए ज़्यादा ही देने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पर सीरीज नॉन स्टॉप चलेगी, ढेर सारे क्वेश्चन आपको जो है पता नहीं कहाँ तक ये रुके, मतलब जहाँ तक मुझे क्वेश्चन मिलेंगे। हमारे पास बुक कलेक्शन है, सारे उन्हीं से मैंने उनको नोट डाउन किया है, विकीपीडिया से ये चीज़ें निकाली हैं, इंटरनेट से, जो जहाँ तक भी है। आपको बस क्या है, आपको बस देखना है, आवाज़ के साथ कनेक्ट होना है। संसार का विशालतम स्तनधारी कौन सा है? पता है, व्हेल मछली, जो कि एक मैमल्स है। ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? लैंड स्टेनर। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क बॉक्साइट। पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक फर्स्ट। किस उपकरण द्वारा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में डायनेमो, क्योंकि साइकिल का पहिया घूमेगा, डायनेमो लगा दो तो उससे क्या है, एनर्जी क्रिएट होगी जिससे आप लाइट जला सकते हैं। कंप्यूटर की अस्थायी स्मृति, ठीक है, ये अस्थायी रैम होती है और परमानेंट कौन सी होती है? रोम होती है, ये आपको ध्यान रखना। रिएक्टर पैमाने द्वारा क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता। भूपटल में सबसे अधिक कौन सी धातु है? ये हमने बताया था आपको, एल्यूमिनियम। किस ग्रह को सांद्र तारा कहते हैं? ये शुक्र को।
नेक्स्ट, वायुमंडल की सबसे निचली सतह को क्या कहते हैं? क्षोभ मंडल। पृथ्वी, पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में समय पूछा गया। एवरग्रीन क्वेश्चन है भाई, एवरग्रीन, बिल्कुल मान लीजिए एवरग्रीन है। प्लास्टर ऑफ पेरिस किससे बना होता है? ये जिप्सम का। मछलियां किसकी सहायता से सांस लेती हैं? गलफड़ों के सहायता से। हरे पौधों द्वारा भोजन बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण। दूसरे क्रीम किस प्रक्रिया से बनाई जाती है? भैया अपकेंद्रीय बल, ठीक है, अपकेंद्रीय केंद्र की ओर लगता है फोर्स, तो जो क्या है दूध से क्रीम निकल जाती है। हम्म। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का मुख्यालय आपका मुंबई। किसे सीमांत गांधी कहा जाता है? खान अब्दुल गफ्फार खान को। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? यह है ग्रीनलैंड। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? स्वतंत्र भारत की बात हो रही है तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। नेक्स्ट, काली मिट्टी किस फसल के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? यह है कपास। कौन सा विदेशी आक्रमणकारी कोहिनूर हीरा एवं मयूर सिंहासन लूटकर अपने साथ स्वदेश ले गया था, मतलब अपने देश ले गया था? कौन था? नादिर शाह। भारत में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? यह है अरावली पर्वतमाला। धरती के तल का लगभग कितने परसेंट पानी है? पता है इकहत्तर परसेंट। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किस देश से लगती है? ये लगती है बांग्लादेश के साथ। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, जुपिटर। किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? कोसी। गैस सिलेंडरों से गैस लीकेज का पता लगाने के लिए गैस में क्या मिला देते हैं? ये मिलाते हैं एथिल मरकैप्टन। वायुमंडल में सबसे अधिक गैस, अधिक किस गैस का परसेंटेज है? नाइट्रोजन। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रदेश में स्थित है? उड़ीसा में। किस देश से? हमने आपको जो है कि जो भी राज्य है, आपको करंट अफेयर्स की सीरीज में आपको सारे राज्य के राज्यपाल और मुख्यमंत्री, वहाँ की जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं, वो भी मैं इंक्लूड करते चल रहा हूँ, तो आपको वीडियो जरूर देखना है। वीकली सीरीज संडे को वीडियो आपको प्रोवाइड किया जाएगा एक हफ्ते का, ठीक है। हफ्ते में एक वीडियो मिलेगा, बट एक वीडियो में आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जिसकी लेंथ भी बहुत ही कम होती है। एक घंटे में आपको पूरे एक हफ्ते का करंट अफेयर्स, साथ ही उसमें जीएस और जीके भी इंक्लूड है, जरूर आप वॉच कीजिएगा। नहीं किस देश से अलग होकर वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था? ये हुआ था पाकिस्तान से अलग होकर उन्नीस सौ इकहत्तर में। कंप्यूटर भाषा में डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या है? यह है वर्ल्ड वाइड वेब। एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं? दस सौ चौबीस बाइट होते हैं, ठीक है। एक किलो एक के बी में दस सौ चौबीस बाइट होते हैं, यानी दस सौ चौबीस का ही चलता है। एक एम बी में कितने के बी होते हैं? दस सौ चौबीस, ठीक है। वन जी बी में कितने एम बी होते हैं? दस सौ चौबीस। ऐसा करके आप ध्यान रखिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के ऐतिहासिक अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? ये की थी जे एल नेहरू ने। केंद्रीय असेंबली में बम फेंकने में भगत सिंह का साथी कौन था? ये था बटुकेश्वर दत्त। बटुकेश्वर दत्त। मुस्लिम लीग ने भारत विभाजन की मांग सबसे पहले कब की थी? ये की थी उन्नीस सौ चालीस में। कॉमनवेल्थ पत्रिका का प्रकाशन किसने किया था? ये किया था एनी बेसेंट ने। किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला है? ये मिला है अमर्त्य सेन को। अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह कानून किसके प्रयासों से बनाया गया था? ये बनाया गया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से। लॉर्ड कैनिंग ने नवंबर अठारह सौ अट्ठावन में कहाँ आयोजित दरबार में भारत में क्राउन के शासन की घोषणा की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इलाहाबाद में आयोजित दरबार।
लॉर्ड वेलेजली के साथ सबसे पहले सहायक संधि किस राज्य के शासक ने की? ये की हैदराबाद के निजाम ने। नेक्स्ट, भारत के सर्वाधिक बड़ी जनजाति कौन सी है? ये है गोंड। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष आपको पता है एनी बेसेंट। शहीद आजम के नाम से कौन जाने जाते हैं? ये जाने जाते हैं भगत सिंह। किस योजना के तहत भारत का विभाजन हुआ? ये हुआ माउंटबेटन योजना के फलस्वरूप। जनरल डायर जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़े की हत्या किसने की थी? जनरल डायर, डायर की हत्या की थी ऊधम सिंह ने। बंगाल का विभाजन कब और किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था 1905 ईस्वी में गवर्नर लॉर्ड कर्जन द्वारा। नेक्स्ट, भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? ये हैं आपके 25। प्रथम लोकसभा का अध्यक्ष कौन था? ये थे जीवी मावलंकर। नेक्स्ट, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया था? सच्चिदानंद सिन्हा को। कुचिपुड़ी नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित मानी जाती है? ये मानी जाती है आंध्र प्रदेश से। मोहिनीअट्टम नृत्य शैली मुख्यतः किस राज्य से संबंधित है? केरल से। भरतनाट्यम, जो भरतनाट्यम है नृत्य शैली किस राज्य से रिलेटेड है? तमिलनाडु। कथकली केरल। तो आपके चारों जो है ये इंपॉर्टेंट है, कुचिपुड़ी, मोहिनीअट्टम, भरतनाट्यम, कथकली, ये आपके जो है मोस्टली एग्जाम में मिल ही जाते हैं, तो आपको चारों पता होने चाहिए। केसर का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? जो केसर है मसालों के रूप में यूज होता है केसर, यह है जम्मू कश्मीर। भारत में प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? ये किया गया दामोदर। इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ये थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। गांधी जी किसे अपना राजनीतिक गुरु मानते थे? गोपाल कृष्ण गोखले को। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखने की जिम्मेदारी संयुक्त राष्ट्र संघ के किस अंग की है? यह है सुरक्षा परिषद की। नेक्स्ट, नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय नागरिक कौन थे? ये थे आपके रविंद्रनाथ टैगोर 1913। नेक्स्ट, मिड डे मील योजना किस वर्ष शुरू हुई? ये हुई उन्नीस सौ पचानवे में। नेक्स्ट, बांग्लादेश का राष्ट्रगान कौन सा है और इसे किसने लिखा था? आमार सोनार बांग्ला। अगर आपको इसके इनके लेखक पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट में जरूर कीजिएगा। वैसे जो है रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखा था। लोधी वंश का संस्थापक कौन था? यह था बहलोल लोधी। नेक्स्ट, किस संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं? ये कहते हैं बयालीसवें। नेक्स्ट, गोताखोर पानी के अंदर सांस लेने के लिए कौन सी गैसों का मिश्रण? ऑक्सीजन और हीलियम। हीलियम के साथ मतलब ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस का मिश्रण ले जाते हैं गोताखोर। होम्योपैथी का संस्थापक हैनीमैन। फलों को पकाने में कौन सी गैस प्रयोग में लाई जाती है? एथिलीन। भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर का पहला माह कौन सा है? चैत। पंडित हरिप्रसाद चौरसिया कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? ये बजाते थे बांसुरी। नेक्स्ट, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम आयु पूछी गई है 25 वर्ष। नेक्स्ट, सांची के स्तूप का निर्माण अशोक। यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? यह है कर्नाटक का। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच जोड़ती? भारत चीन। प्याज में खाद जोड़ती नहीं है। मैकमोहन रेखा किन दो देशों के बीच सीमा बनाती है? भारत और चीन के बीच। प्याज में खाद्य भाग कौन सा है? खाद्य खाने योग्य तना। श्रव्य परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति पूछी गई है, कितनी होती है? 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। मधुबनी किस राज्य का लोक चित्रकला शैली है? यह बिहार का। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? यह है आपका नेपाल में। नेक्स्ट, किस नदी को दक्षिण गंगा कहा जाता है? यह कहा जाता है गोदावरी को। नेक्स्ट, निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? ये थे नीलम संजीवा रेड्डी। नेक्स्ट, संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदियां बनाती हैं? ये बनाती है गंगा और ब्रह्मपुत्र। ये थे हमारे 200 इंपॉर्टेंट एवरग्रीन क्वेश्चन जो मैंने कम समय में कंप्लीट कर लिए हैं। पूरे 30 मिनट हो गए हैं, 15 मिनट लगे हैं 100 क्वेश्चन को, मतलब 11 मिनट 12 मिनट लगे थे 100 क्वेश्चन को, और दो चार बातें जो आपको करनी पड़ती हैं और कहीं ना कहीं थोड़ी मिस्टेक हो जाती है, उस वजह से टोटल आपका जो है 30 मिनट से कम ही समय लगा है 200 क्वेश्चन में। तो आपको जो है इतने कम समय में 200 क्वेश्चन की सीरीज मिलेगी। हर एक वीडियो में 200 क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए हैं, तो आपको हर एक वीडियो हमारा जो भी है हर एक वीडियो आपको कवर करने हैं। एवरग्रीन क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। शुरुआत 2000 आपको ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको 100% आने ही चाहिए। तो अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया अभी तक तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ज़रूर, जिससे कि हमें मोटिवेशन मिले और सीरीज़ हम कंटिन्यू रखें। और इसके साथ ही आप करंट अफेयर्स अगर आपने नहीं देखी है तो आप करंट अफेयर्स के वीडियो ज़रूर देखिएगा। संडे संडे को आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड कराई जाएगी, जिसमें आपको वीकली करंट अफेयर्स मिलेगी और इम्पॉर्टेंट फैक्ट, इम्पॉर्टेंट नॉलेज के साथ। और इसके साथ अदर सब्जेक्ट भी, अदर सब्जेक्ट की भी हम सीरीज लाने वाले हैं, जैसे कि पर्यावरण है, हिंदी है, चाइल्ड डेवलपमेंट है। अगर आप ये भी पढ़ना चाहते हैं तो इनसे भी सीरीज मैं लाने वाला हूँ। ये जी एस जी के की तो सबके लिए इंपॉर्टेंट होती ही है, करंट अफेयर्स और जी एस जी के सभी के लिए इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर आपका क्या होने वाला है, क्विक रिवीजन होने वाला है। कम समय में आपको 200 क्वेश्चन की एक वीडियो प्रोवाइड कराई जा रही है। इस तरीके से कंटिन्यू आपको जीके और जीएस की सीरीज मिलने वाली है, वो भी इसी प्रेजेंटेशन पर, ठीक है, जो काफ़ी अच्छी है, काफ़ी इम्प्रेसिव है। थोड़ी सी मिस्टेक कहीं ना कहीं मिलती है तो आपको पता है, वो मैनेज करिएगा। अगर आप लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, व्यूज आते हैं, तो मैं उस मिस्टेक को भी सुधार लूँगा, क्योंकि फिर मुझे बड़ा ध्यान से जो है टाइपिंग करनी है। अभी क्या है, जल्दी से मैक्सिमम वीडियो बनाने की वजह से थोड़ा सा मैं देख नहीं पाता हूँ, कहीं ना कहीं थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक हो रही है। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा, आशा करता हूँ। और इसी के साथ जो है, इसी उम्मीद के साथ कि आप लाइक करेंगे और वीडियो को शेयर करेंगे, हम आपसे लेते हैं विदा। Thanks, take care and have a nice day.